कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Prime Charcha. दोस्तों, चुनाव की तैयारियां हो रही हैं, कहीं मैनिफेस्टो बताए जा रहे हैं, कहीं रैलियां हो रही थी, सभाएं हो रही थी, पर अब समय आ गया है कि जब प्रत्याशियों का चयन हो रहा है, उसकी लिस्ट जारी की जा रही है। और साथ ही साथ इस बार हम देख रहे हैं कि जिस तरह चुनाव में युवाओं की भूमिका को बहुत बड़ा एक असर पड़ने को दिखाई दे रहा है, जिस तरह से आज कांग्रेस पार्टी द्वारा एक युवा मैनिफेस्टो भी जारी किया गया, यानी निश्चित तौर पर देश की जो आबादी है उसमें युवाओं का खास महत्व और विकास की जो धारा है वो निश्चित रूप से युवाओं के कंधों पर ही होती है। तो इस चुनाव में भी हमेशा से ही युवाओं की बहुत बड़ी भूमिका रही है। विधानसभा चुनाव है, बहुत बड़ा चुनाव है कि कहा जाता है कि केंद्र की सत्ता की कुर्सी भी उत्तर प्रदेश के रास्ते ही होकर जाती है और इस बार का चुनाव अन्य चुनावों से बहुत दिलचस्प है। और साथ ही साथ अगर युवाओं की भूमिका की बात करें, युवा लगातार अलग-अलग माध्यमों से अपनी अपनी पार्टी का प्रचार भी कर रहे हैं, उनके लिए जनाधार भी बढ़ा रहे हैं और होना भी चाहिए, क्योंकि युवा ही वो कड़ी है जो किसी भी पार्टी की बुनियाद होती है। और हर पार्टी में अपनी एक युवा विंग होती है, युवा जो दल होता है वो भी होता है, वो लगातार अपनी पार्टी के लिए जनाधार बढ़ाने का काम करता है, क्योंकि युवा होते हैं बहुत एनर्जी से भरपूर होते हैं, उनमें ऊर्जा होती है, पार्टी के लिए जनाधार भी बढ़ाते हैं और पार्टी के लिए समर्थन ऐसे जुटाते हैं कि सत्ता की कुर्सी तक पार्टी पहुंच जाती है। तो ऐसे ही एक बड़े नेता अमित अवस्थी है जो कि राजधानी लखनऊ से हैं और लगातार समाजवादी पार्टी के लिए जनाधार बढ़ा रहे हैं, समर्थन बढ़ा रहे हैं और लगातार पार्टी के लिए काम करते नजर आ रहे हैं। क्योंकि युवाओं का खास महत्व, अगर समाजवादी पार्टी की बात करें तो समाजवादी पार्टी में भी लगातार इस तरह के जो युवा नेता हैं वो लगातार बहुत ही मेहनत कर रहे हैं और जिसका लाभ आगामी चुनाव में देखने को भी मिल रहा है। हम लगातार इस तरह के अपने कार्यक्रम में चेहरे बैठाते हैं, युवा नेता बैठाते हैं जो बताते हैं कि हम पार्टी के लिए क्या काम कर रहे हैं। तो अमित अवस्थी जी, आपका हमारे कार्यक्रम में स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो अमित अवस्थी जी, आपने बताया कि आप युवा हैं और युवा सपा नेता के रूप में काम करते आ रहे हैं, कई महत्वपूर्ण पदों पर आपने अपनी जिम्मेदारी निभाई है, तो कौन-कौन से पद पर आपने अपनी जिम्मेदारी निभाई है?
मैं बूथ स्तर से राजनीति करके आज राष्ट्रीय स्तर की राजनीति में पहुंचा हूं। मैं समाजवादी पार्टी का ब्लॉक अध्यक्ष, विधानसभा अध्यक्ष, छात्र सभा का, लोहिया वाहिनी में कई बार जिले में उपाध्यक्ष रहा, मेन पार्टी में जिला सचिव रहा और अब समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ने मेहनत और निष्ठा को देखते हुए हमें समाजवादी पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी में सचिव बना, राष्ट्रीय कार्यकारिणी में सदस्य बनाने का काम युवजन सभा में किया है।
आप देखते हैं लगातार भारतीय जनता पार्टी भी युवाओं को लेकर प्रखर है, लगातार युवाओं को जोड़ने का काम कर रही है। आज कांग्रेस द्वारा भी युवा मैनिफेस्टो जारी किया गया कि कांग्रेस भी कहीं ना कहीं युवाओं को देख रही है कि युवाओं का बहुत बड़ा महत्व है। क्या मानते हैं विचारधारा में क्या अंतर है कि अगर समाजवादी पार्टी है, भाजपा है, कांग्रेस है, क्या विचारधारा में क्या अंतर मानते हैं?
समाजवादी पार्टी ने ही हमेशा उत्तर प्रदेश के युवाओं को आगे बढ़ाने का काम किया है, चाहे शिक्षा का माध्यम रहा हो, चाहे रोजगार का माध्यम रहा हो, कोई भी माध्यम रहा हो, चाहे छात्र संघ चुनाव रहा हो, हर माध्यम से समाजवादी पार्टी ने हमेशा सिर्फ उत्तर प्रदेश में युवाओं को बढ़ाने का काम किया है। अन्य दलों ने सिर्फ चुनाव के टाइम समाजवादी अन्य दलों ने सिर्फ युवाओं को चुनाव के वक्त याद किया है, लेकिन समाजवादी पार्टी ने चुनाव के बाद भी हमेशा समाजवादी पार्टी और उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अखिलेश यादव जी ने युवाओं की लड़ाई लड़ी है और युवाओं को हर संभव मदद का प्रयास किया है और सरकार बनने पर युवाओं को रोजगार और तमाम चीज़ें देने का काम आदरणीय अखिलेश यादव जी ने किया है।
हमेशा देखा जाता रहा है कि छात्र संघ चुनाव होते थे, बड़े बड़े ऐसे नाम हैं राजनीतिक दलों में जो छात्र संघ चुनाव से होकर आए हैं, पर अब छात्र संघ चुनाव नहीं होते। क्या मानते हैं इस छात्र संघ चुनाव को पीछे, इसको निरस्त कराने के, इसको ना कराने की क्या वजह मानते हैं?
समाजवादी पार्टी ये मानती है कि छात्र संघ चुनाव ही राजनीति की पहली सीढ़ी है और समाजवादी पार्टी ने हमेशा छात्र संघ चुनाव का समर्थन किया है और छात्र संघ से ही निकल के आज समाजवादी पार्टी में कई नेता हैं जो उत्तर प्रदेश में मंत्री और भारत सरकार में भी कई लोग ऐसे हैं जो मंत्री रहे हैं, क्योंकि युवा सिर्फ छात्र संघ से निकल के ही राजनीति करने में सक्षम होता है, क्योंकि छात्र संघ का चुनाव सिर्फ युवाओं की ताकत पे होता है, वहाँ किसी भी बाहुबल और धन बल का नहीं, सिर्फ युवाओं की सख्त छात्र संघ के दम पर वो लोग छात्र संघ चुनाव के माध्यम से जब छात्र संघ का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष महामंत्री बनता है, उसके बाद उनके लिए राजनीतिक द्वार और खुल जाते हैं। आने वाले दिनों में उन्हें फिर उत्तर प्रदेश में मंत्री भी बनाया जाता है, एमएलए का टिकट भी दिया जाता था और उन्हें एमएलसी भी बनाया जाता था। लेकिन आज की सरकार ने छात्र संघ चुनाव पर रोक लगा के उत्तर प्रदेश के युवाओं को छलने का काम किया है और राजनीति में पीछे ढकेलने का काम किया है।
युवाओं की बहुत बड़ी भूमिका रहती है राजनीति पर। हम लगातार देख रहे हैं कि युवाओं को केवल कुछ लुभावने बातों पर बहलाया जा रहा है, चाहे नौकरी की बात हो, चाहे स्वरोजगार की बात हो, तमाम ऐसे मुद्दे जिन पर आज भी युवा पिछड़ा हुआ है। क्या मानते हैं, क्या वजह रही है इसकी?
वजह कुछ नहीं रही है। प्रदेश में जब अखिलेश यादव जी की सरकार थी तो उन्होंने काफ़ी रोजगार दिए, कई युवाओं को राजनीति में भी बढ़ाने का काम किया, कई युवाओं को एमएलसी और विधान परिषद भेजने का काम किया, साथ ही कई युवाओं के लिए रोजगार के रास्ते खोले और समाजवादी पार्टी ने हमेशा युवाओं की बात की। जब से पाँच साल से उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, छात्र संघ चुनाव पे तो रोक लगी, छात्र संघ चुनाव के साथ साथ रोजगार के नाम पर युवाओं को छलने का काम समाज युवाओं को छलने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया, जिसका समाजवादी पार्टी ने हमेशा विरोध किया है। और आने वाले दिनों में यह समाजवादी पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में बनाती है, जनता आशीर्वाद दे रही है, हम लोग तीन साढ़े तीन सौ सीटें जीतेंगे तो निश्चित ही अखिलेश यादव जी युवाओं को रोजगार देंगे और दस लाख युवाओं को रोजगार देने का अखिलेश यादव जी ने एक साल में वादा किया है, उसको राष्ट्रीय अध्यक्ष जी पूरा करेंगे, जिससे हमारा प्रदेश का कोई युवा और नौजवान खुशहाल होगा और उसे रोजगार मिलेगा, जिससे उनके घर में भी खुशियां होंगी और उन्हें अपनी मेहनत का फल मिलेगा।
हम लगातार देखते हैं कि राजनीति में जो एक पुरानी परंपरा चली आ रही है कि 50 प्लस के लोग नेता रहते हैं और इस समय देश को युवा वर्ग की आवश्यकता है कि युवा वर्ग ही ऐसा वर्ग है जो देश के विकास में अपना योगदान कर सकता है। क्या मानते हैं, क्या आपकी सोच है कि युवाओं को कैसे मौका देते हैं, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा हमको प्रत्याशी युवाओं को रखना चाहिए जिससे कि युवा वर्ग राजनीति में अग्रिम रूप से एक प्रकार से प्रेरणा दे सके और आगे बढ़ सके।
माननीय मुलायम सिंह यादव जी ने हमेशा कहा है कि समाजवादी पार्टी कभी बूढ़ी नहीं होनी चाहिए। समाजवादी पार्टी हमेशा युवा और जवानों के सहारे राजनीति करती है और युवाओं को बढ़ाने का काम करती है। समाजवादी पार्टी की सरकार में आप देख लीजिए, बहुत सारे युवाओं को राजनीति में एमएलसी और मंत्री बनाने का काम आदरणीय अखिलेश यादव जी ने किया है, जिसके माध्यम से युवाओं में उत्साह है और नेता अखिलेश यादव जी पे भरोसा है कि अखिलेश यादव जी जब उत्तर प्रदेश की सत्ता में बैठेंगे तो उत्तर प्रदेश का युवा खुशहाल होगा।
आप क्या मानते हैं, आपके मुताबिक योगी जी का हमेशा कहना है कि हम लोगों ने गुंडा माफिया पर पूरी लगाम लगाई है और लगातार हम ऐसे लोगों के साथ कार्रवाई कार्रवाई कर रहे हैं और वो गुंडे जो हैं वो कहते हैं कि अधिकतर गुंडे समाजवादी पार्टी से आते हैं। क्या मानते हैं इस बात?
वो तब तक जब तक उनको गुंडा मानते हैं, जब तक वो भारतीय जनता पार्टी में नहीं शामिल हो जाते हैं, अन्य दलों में जब तक वो बने रहते हैं तब तक उनको गुंडा माना जाता है। लेकिन जब वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाते हैं, पता नहीं कौन सा निरमा रखते हैं, कौन सी वॉशिंग मशीन लगाए हुए हैं कि वो दूध के धुले हो जाते हैं और पवित्र माने जाते हैं, उनका गुंडा वाला लेबल हटा दिया जाता है। वही नेता जब समाजवादी पार्टी में होता है तो योगी जी की सरकार उनको गुंडा बताने का काम करती है।
हम लगातार देख रहे हैं कि युवा हैं, आप नेता हैं, लगातार समाजवादी पार्टी का जनाधार बढ़ा रहे हैं। युवाओं की क्या खास ज़रूरतें हैं? पार्टियां एजेंडा बनाती है। आज कांग्रेस द्वारा युवा मैनिफेस्टो जारी किया गया, इसके अलावा वो लगातार युवाओं को लेकर प्रयास कर रही है। भारतीय जनता पार्टी भी युवाओं को बहलाने के लिए, युवाओं को लेकर तमाम योजना को गाना गाती है, बोलती है कि हम तमाम योजना लेके आ रहे हैं। समाजवादी पार्टी का अपना विचारधारा है, पर क्या मानते हैं जिस तरह से युवाओं को इस समय क्या आवश्यकता है जिससे युवाओं की समस्या उनका निराकरण हो सके?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने पांच साल युवाओं को छलने का काम किया है, प्रदेश का युवा यह जान चुका है और इस बार भारतीय जनता पार्टी के बहकावे में नहीं आएगा। कांग्रेस का जमीनी स्तर, जमीन पे कांग्रेस नहीं काम कर पा रही है, ना ही कांग्रेस का जमीन पे जनाधार है। प्रदेश का युवा सिर्फ अखिलेश यादव जी की तरफ उम्मीद भरी निगाहों से देख रही है, क्योंकि उसको लगता है कि अखिलेश यादव जी की सरकार बनेगी तो हमारे घर में रोजगार आएगा, हमारे हमको रोजगार मिलेगा, हमारे बच्चों को लैपटॉप मिलेगा, हमको लैपटॉप मिलेगा। ऐसी तमाम चीज़ें हैं जिससे अखिलेश यादव जी की तरफ प्रदेश का युवा उम्मीद भरी निगाहों से देख रहा है। और हम विश्वास दिलाते हैं कि अखिलेश यादव जी की सरकार बनने के बाद रोजगार के साथ साथ युवाओं के तमाम ऐसे अवसर खोले जाएंगे जिससे प्रदेश का युवा खुशहाल हो और युवाओं को रोजगार मिले, युवा शिक्षा में आगे बढ़े और गरीब की बेटी को भी शिक्षा मिले, गरीब के बेटे को भी शिक्षा मिले। ऐसी व्यवस्था समाजवादी पार्टी की सरकार में लागू होगी।
आप समाज सेवी के रूप में भी खासे लोकप्रिय हैं, ऐसे कौन कौन से काम हैं जो समाज सेवा के तौर पे आप करते नजर आते हैं?
हमने क्षेत्र में हमेशा आए हुए लोगों की मदद करने का काम किया है। समाज के अंतिम पायदान पे खड़े व्यक्ति को हमने समर्थन दिया है, हमने हमेशा सहयोग किया है। जब भी मौका मिलता है हम किसी न किसी माध्यम से हर गरीब व्यक्ति के साथ रहते हैं और कंधा से कंधा मिला के चलते हैं और उनकी हर संभव मदद करने का प्रयास करते हैं, जिससे प्रदेश के, जिससे क्षेत्र के काफ़ी लोगों का सहयोग होता है। और हम लोग हमेशा समाज सेवा के माध्यम से तमाम माध्यम ऐसे रहते हैं। अभी ठंडी में कंबल वितरण रहा हो, चाहे खाने पीने की व्यवस्था रही हो, चाहे वो लॉकडाउन के दौरान भोजन वितरण रहा हो, पानी की बोतलें वितरण रहा हो, तमाम ऐसी योजनाएं हैं जिनको हम समाज में लगातार करते रहते हैं, जो कि पाँचों साल और दसवीं जब से मैंने राजनीति शुरू की है तब से लगातार जनता के बीच में सेवा करने का काम कर रहा हूँ।
युवाओं के नेता हैं, लगातार समाजवादी पार्टी का जनाधार बढ़ा रहे हैं, ऐसे कौन कौन से माध्यम हैं जिनके द्वारा आप समाजवादी पार्टी का जनाधार बढ़ाते हैं और युवाओं में ऐसी क्या आपकी प्रेरणा रहती है कि युवा आपके द्वारा खिंचे चले जाते हैं?
मैं एक किसान का बेटा हूं और उनको लगता है, युवाओं को लगता है कि ये किसान का बेटा है, गरीब का बेटा है, ये प्रदेश और राष्ट्रीय स्तर की राजनीति में अखिलेश यादव जी ने इनको बढ़ाया है तो कुछ ना कुछ विशेषता जरूर है। तो प्रदेश का युवा सोचता है कि हमारा जब गरीब किसान का बेटा आज राष्ट्रीय कार्यकारिणी में, प्रदेश कार्यकारिणी में, जिला कार्यकारिणी में है तो कहीं ना कहीं हम भी आगे बढ़ सकते हैं। इस माध्यम से प्रदेश क्षेत्र का युवा, प्रदेश का युवा हमारे साथ कंधे से कंधा मिला के खड़ा होता है कि जब गरीब का बेटा आगे बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं गरीब की मजबूरी को समझेगा, गरीब की तकलीफ को समझेगा, उस समस्या को दूर करेगा। इसलिए क्षेत्र और प्रदेश का युवा हमारे साथ कंधे से कंधा मिला के चलता है।
हर एक युवा का एक रोल मॉडल होता है, एक आदर्श होता है, तो अवस्थी जी आपका रोल मॉडल, आपका आदर्श कौन है?
हमारे आदर्श आदरणीय अखिलेश यादव जी हैं और हम अखिलेश यादव जी की विचारधारा पे ही चलते हैं, क्योंकि अखिलेश यादव जी जात धर्म मजहब नहीं, सिर्फ विकास और अमन पसंद देश प्रदेश को खुशहाल बनाने के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं। हमारे पसंदीदा अखिलेश यादव जी हैं।
हर पार्टी का अपना एजेंडा होता है, पार्टी का एजेंडा होता है प्रत्याशी के लिए, पर इसके अलावा जो नेता होते हैं उनका अपना एजेंडा होता है जनाधार बढ़ाने का। वो एजेंडा क्या जनता के बीच लेके जाते हैं?
जनता के बीच में हम एजेंडा लेके जाते हैं कि आप लोगों की जो भी समस्याएं हैं, यदि हमें मौका मिलता है, हमारे क्षेत्र में, हमारे प्रदेश में हमारी सरकार बनती है तो हर तकलीफ को हम दूर करने का काम करेंगे। कोशिश करेंगे क्षेत्र में जितने विकास कार्य हो सके हम बढ़ चढ़ के उसमें हिस्सा लें और अपने क्षेत्र और प्रदेश में जो भी काम हो, चाहे सड़क का रहा हो, चाहे गाँव में नल का रहा हो, चाहे गरीब को आवास का रहा हो, चाहे गरीब को किसी भी प्रकार की समस्या हो, हम उस एजेंडे पर काम करते हैं कि कोई भी व्यक्ति भूखा न सोए, कोई भी व्यक्ति बिना छत के न रहे, कोई भी व्यक्ति बिना छत के ना रहे, कोई भी व्यक्ति खुश बिना खुशहाली के ना रहे, ऐसा कोई भी घर ना हो जिस घर में शाम को खाना न बने। हम इस माध्यम से हमेशा सेवा करते रहते हैं, इसी माध्यम से आगे बढ़ने का काम करेंगे।
अमित जी, मीडिया सबसे सशक्त माध्यम है अपनी बात कहने का, प्राइम टीवी के माध्यम से आम जनता को क्या कहना चाहेंगे?
प्राइम टीवी के माध्यम से हम जनता से कहना चाहते हैं कि जाति धर्म मजहब के चक्कर में न पड़िए। दे देखिए कि उत्तर प्रदेश खुशहाली के रास्ते पे कौन ले जा रहा है, किस माध्यम से हमारे बेटे को रोजगार मिलेगा, किस माध्यम से हमारी बेटी पढ़ के आगे शिक्षा पाएगी, किस माध्यम से युवाओं को रोजगार मिलेगा, किस माध्यम से प्रदेश की अच्छी अच्छी सड़कें बनेंगी, किस माध्यम से उत्तर प्रदेश में हर जिले में मेट्रो बनेगा, किस माध्यम से हॉस्पिटल बनेगा, किस माध्यम से हॉस्पिटल बनेंगे, किस माध्यम से ब्लॉक स्तर पर हॉस्पिटलों को बढ़ाने का काम किया जाएगा। इसलिए प्रदेश की जनता से हम विनम्र निवेदन करते हैं कि समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव जी की तरफ उम्मीद भरी निगाह से जो आप लोग लगाएं, उम्मीद भरी निगाहों से आप लोग अखिलेश यादव जी की तरफ बढ़ाइए और अपना समर्थन दीजिए ताकि प्रदेश खुशहाली के रास्ते पे बढ़े और उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव जी की सरकार बनने के बाद प्रदेश खुशहाल होगा। इन्हीं इन्हीं बातों के साथ मैं प्रदेश की जनता को बहुत बहुत धन्यवाद और आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।
तो ये थे हमारे साथ समाजवादी पार्टी के युवा नेता अमित अवस्थी। इनका कहना है कि जिस तरह से अखिलेश यादव ने अपनी सरकार में काम किया था, वैसा सरकार अन्य कोई नहीं आ पाई है। योगी सरकार द्वारा लगातार युवाओं को छलने का काम किया गया है। आज का युवा केवल परेशान है, उनकी सुनवाई नहीं हो रही है और केवल कुछ छला जा रहा है। उन्होंने कहा है कि अखिलेश यादव ने हमेशा युवा वर्ग के लिए काम किया है और ऐसी सरकार दी है जिसने हमेशा विकास किया है और केवल और केवल विकास किया है। और उन्होंने कहा है कि जिस तरह से आज की चुनावी गतिविधियां चल रही हैं, समाजवादी पार्टी दोबारा सत्ता में आएगी और फिर विकास की धारा बहती नजर आएगी। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर किसी नए व्यक्ति के साथ होगी मुलाकात। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।